yogi सरकार का छप्पर फाड़ तोहफा, यूट्यूबर्स और इंस्टाग्राम के दिन बहुरेंगे। हर महीने दो से आठ लाख रुपए देगी yogi सरकार। एक एक यूट्यूबर्स की बदल जाएगी क़िस्मत। पूरे देश में yogi के फैसले की होने लगी प्रशंसा। दोस्तों, सीएम yogi ने डिजिटल दुनिया की क्रांति को देखते हुए एक बहुत बड़ा ऐलान किया है। सीएम yogi के इस ऐलान से पूरे देश की विपक्षी पार्टियों में भयंकर हड़कंप मच गया है। C M yogi YouTube, Facebook, Instagram और ट्विटर वालों को रोजगार का अवसर मानकर बहुत बड़ा तोहफा दे दिया है। माना जा रहा है कि सीएम yogi के इस ऐलान के बाद से यूपी की राजनीति में बड़ा भयंकर बदलाव हो सकता है। दरअसल यूपी में पहली बार yogi सरकार अपनी एक नई सोशल media पॉलिसी जारी की है। अब इसके तहत यूट्यूबर्स और अन्य सोशल media इन्फ्लुएंसर्स को भी विज्ञापन दिए जाएंगे। yogi सरकार ने इसके लिए कई कैटेगरी बनाई है, जिनके तहत दो लाख रुपए से लेकर आठ लाख रुपए तक दिए जाएंगे। साथ ही ये भी शर्त रखी गई है कि अगर कोई कंटेंट क्रिएटर भड़काऊ कंटेंट बनाता है तो उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी की जाएगी। जानकारी के मुताबिक अभी तक सरकार की ओर से सिर्फ रजिस्टर्ड media चैनलों, अखबारों और डिजिटल वेबसाइट को ही विज्ञापन दिए जाते थे, पर अब yogi सरकार ने सोशल media इन्फ्लुएंसर और कंटेंट क्रिएटर्स को भी इसमें शामिल करने का फैसला किया है। yogi के इस फैसले के बाद से लोग प्रशंसा खूब कर रहे हैं। यूपी सरकार के प्रेस नोट के मुताबिक सरकारी योजनाओं और उपलब्धियों को जनता तक पहुंचाने के लिए uttarpradesh डिजिटल media नीति दो हज़ार चौबीस तैयार की गई है। इसके तहत वीडियो, ट्वीट, पोस्ट या रील्स के जरिए फेसबुक, इंस्टाग्राम और यूट्यूब पर भी सरकारी योजनाओं और उपलब्धियों को प्रदर्शित करने के लिए संबंधित एजेंसी या फर्म को सूचीबद्ध करके विज्ञापन दिए जाएंगे। सरकार का मानना है कि इसके जरिए देश और विदेश में रहने वाले बहुत सारे लोगों को रोजगार प्राप्त होगा। हर महीने यूट्यूबरों को लाखों रुपए देगी yogi सरकार। सरकार के प्लान के मुताबिक सब्सक्राइबर या followers के हिसाब से चार कैटेगरी में बांटा गया है। फेसबुक, इंस्टाग्राम और एक्स के लिए हर महीने पांच लाख, चार लाख, तीन लाख या दो लाख रुपए की अधिकतम राशि दी जाएगी। वहीं यूट्यूब के लिए यही सीमा क्रमशः आठ लाख रुपए, सात लाख रुपए, छह लाख रुपए और चार लाख रुपए हर महीने देगी। साथ ही ये भी कहा गया है कि इन प्लेटफॉर्म पर आपत्तिजनक कंटेंट अपलोड किए जाने की स्थिति में संबंधित एजेंसी या फर्म के खिलाफ कानूनी कार्यवाही की जाएगी। सरकार ने साफ कहा है कि किसी भी स्थिति में कंटेंट अभद्र, अश्लील या राष्ट्र विरोधी नहीं होना चाहिए। Bureau report, D K Tripathi.
Subscribe करें SAM T V, क्योंकि हम आ गए हैं अब आपके बीच, दिखाएंगे सत्ता के वादों और अपराधियों के एक एक कारनामे की हकीकत। और हां, अगर आपके पास भी हो कोई ऐसी खबर तो कमेंट करके हमें बताएं, क्योंकि बिना डर और दबाव के हम दिखाते हैं हर एक खबर डंके की चोट पर।